स्वागत है आप सबका एक डेड रबर मुकाबले के अंदर। इस मैच से वैसे इस टूर्नामेंट के अंदर कुछ खास फर्क पड़ेगा नहीं, ये दोनों टीम्स इस वर्ल्ड कप से सुपर एट की रेस से बाहर हो चुकी हैं। तो ये मैच नंबर बत्तीस है, मुकाबला है न्यूजीलैंड बनाम युगांडा के बीच में, जो खेला जाएगा Brian Lara stadium Tarouba Trinidad के ऊपर। मैच टाइमिंग है सुबह के छः बजे। वहां पर यह मैच रात के साढ़े आठ बजे खेला जाएगा, जिस देश के अंदर यह मैच हो रहा है त्रिनिडाड के अंदर। अपने भारत के अंदर सुबह के छः बज रहे होंगे, जस्ट टू क्लेरिफाई। अब देखें ये जो पॉइंट टेबल है क्या कह रही है, ग्रुप सी भाई खत्म हो चुका है, कुछ बचा नहीं इसके अंदर, आप खुद देखें। इसमें अफगानिस्तान वेस्ट इंडीज क्वालिफाई कर चुकी है, युगांडा पीएनजी न्यूजीलैंड बाहर हो चुकी हैं। न्यूजीलैंड के दो मैचेस बचे हैं, ये दोनों मैचेस के अंदर सम्मानजनक तरीके से टूर्नामेंट को साइन ऑफ करना चाहेंगी, क्योंकि इनका मैच है युगांडा के बाद पीएनजी के साथ। तो दो ऐसी टीम्स जो एसोसिएट नेशन की टीम्स है, नॉन टेस्ट प्लेइंग नेशंस, उनके साथ इनके मैचेस होंगे। अभी फिलहाल आप देखो जो ये हमारा वर्ल्ड कप का सुपर एट बन रहा है वो किस तरह से अभी हम देख सकते हैं शेप अप होते हुए। ग्रुप एक के अंदर भारत, ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान आ चुकी है और या तो यहाँ पर नेपाल या बांग्लादेश आएगी। ग्रुप टू की बात करते हैं, वेस्ट इंडीज, साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान भी आ चुकी हैं यहाँ। अब देखते हैं स्कॉटलैंड या इंग्लैंड कौन आ पाती है। ये देखो आप, ये आपको और क्लैरिटी देगा कि किस तरह से टूर्नामेंट शेप अप हो रहा है। यूएसए भी है, ठीक है, यूएसए यार, यहाँ पे यूएसए ए टू के अंदर मोस्टली पाकिस्तान भी आ सकती है, बट थोड़े कम चांसेस है, क्योंकि आपको पता है फ्लोरिडा में कितनी तेज़ बारिश हो रही है। तो बहुत सी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पिच के बारे में बात की जाएगी, यहाँ पे दो मैचेस हो चुके हैं, इस वेन्यू के ऊपर क्या होता है, किस टाइप के बॉलर्स को आपको लेना है और ये क्या मैच वन साइडेड होगा, हम उम्मीद करते हैं वन साइडेड हो, तो टीम किस तरह से बनानी है इसके बारे में बात करूंगा। केस देखेंगे, यहाँ पे दो सिनेरियो बनते हैं। अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो अलग टीम बनेगी और न्यूजीलैंड पहले गेंदबाजी करती है तो आपको अलग फैंटेसी टीम बनानी है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ब्रायन लारा स्टेडियम तरुबा के ऊपर मैच है, जहां पर हमने रिसेंटली अफगानिस्तान और पीएनजी का मैच देखा। जी हाँ, क्या हुआ था उस गेम में भाई साहब, हुआ कुछ नहीं, 95 बनाए थे पीएनजी की टीम ने। अफगानिस्तान थोड़ी सी दिक्कत में आई थी क्योंकि इनके ओपनर्स गुरबाज और इब्राहिम ज़ादरान सस्ते में आउट हो गए, बट वहाँ पे गुलबदीन नईब ने एक अच्छी पारी खेली, 15.1 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस कर लिया। इससे पहले 149 बना था 9 विकेट के नुकसान पे, टारगेट चेस नहीं हुआ, 132 बना, चेस हो गया, 267 बना, चेस नहीं हुआ। तो ये चौदह आएगा यार, ये चौदह तारीख को मैच हुआ था लास्ट अफगानिस्तान पीएनजी का।
और न्यूजीलैंड और यहाँ पे उसका मैच था, ये वन डेढ़ सौ बनाया था वेस्ट इंडीज़ ने और इसको न्यूजीलैंड चेस नहीं कर पाई थी और they got eliminated after that game. New Zealand इस वेन्यू के ऊपर एक मैच खेली और हारी है। बैटिंग फर्स्ट एक मैच जीता गया, एक मैच चेस करते हुए जीता गया। प्रति ओवर आठ के आसपास रन बनने चाहिए। अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करती है तो आपको 160 170 इजीली बनता हुआ दिख सकता है। युगांडा पहले बैटिंग करती है तो 50-60 रन आपको इजीली दिख सकते हैं इस गेम के अंदर। अफगानिस्तान पीएनजी का जो मैच था उस मैच में सात विकेट पेसर का था और वहाँ स्पिनर ने मात्र एक विकेट निकाला था जो नूर अहमद थे। अभी देखिए इस वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इक्कीस विकेट निकाला है पेसर्स ने, छह विकेट स्पिनर्स के नाम रहे हैं, जिसमें पहली पारी में पेसर्स ने तेरह, दूसरी पारी के अंदर आठ विकेट निकाला है। पहली पारी में off spinner I mean spinner का दो और सेकंड इनिंग्स में चार विकेट से स्पिनर्स के, जिसमें से अभी तक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स ने पांच विकेट निकाला है, बहुत अच्छी बॉलिंग कराई है। चाइनामैन को एक विकेट मिला जो नूर अहमद थे। ये पिच देख सकते हैं आप, जो अफगानिस्तान पीएनजी की पिच थी वैसी दिखी थी, अच्छा सरफेस रहता है, आप देख सकते हैं। वेस्ट इंडीज़ न्यूजीलैंड का जो मैच था सेम उसी पिच के ऊपर ये मैच खेला गया था जो हमने देखा। इस गेम में फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जा सकता, हाई चांसेस हैं। 65 67 सामने चौहत्तर मीटर्स की बाउंड्री थी। वेस्ट इंडीज़ वाला मैच इसी पिच पे खेला गया था न्यूजीलैंड के साथ। इस स्टेडियम का व्यू तो कैसे लगी आपको पिच रिपोर्ट कमेंट करके बताना। वेदर फोकास्ट क्लियर है, बारिश के लगभग ना के बराबर चांसेस है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो let's hope for a cracking game, one sided affair for the New Zealand team in this game. दोनों टीम्स ने आपस में आज तक एक भी मैच नहीं खेला, तो ये ऐतिहासिक मैच है, किसी भी फॉर्मेट के अंदर ये दोनों टीम्स पहली बार आमना सामना करेंगी। न्यूजीलैंड की बात करते हैं, डेवन कॉनवे जो आउट ऑफ फॉर्म रहे हैं, शायद इस मैच में ड्रॉप कर दिए जाएं, बट ओपन करने चाहिए फिन एलन के साथ। Kane Williamson, Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Mark Chapman, Jimmy Neesham, Mitchell Santner, Tim Southee, Trent Boult, Lockie Ferguson. हो क्या सकता है Conway out and Finn Allen will keep, या फिर ग्लेन फिलिप्स को कीपिंग दे दी जाए और रचिन ओपन कर लें। युगांडा साइमन सेसाजी ओपन करते हैं रॉजर मुकाकसा के साथ, और बिना सोबैया आते हैं, रियाजत अली, फिर अल्पेश रामजनी, दिनेश नाकरानी, जुमा मियाजी, Kenneth Waiswa, Brian Masaba leg spinner इस टीम के कप्तान, Cosmas Kwata right arm medium, बहुत अच्छा फॉर्म चल रहा है इस टीम का, हाईएस्ट विकेट टेकर है। Frank Nsubuga right arm off spinner है, ये 40 प्लस द ओल्डेस्ट क्रिकेटर है इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में यह है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये न्यूजीलैंड के T twenty I stats example के लिए मैं समझा देता हूँ आपको। किसी का माइलस्टोन है क्या वो देख लूँ एक बारी मैं अपने पर्चे के अंदर जो मेरे चिट्टे रहते हैं। Finn Allen forty six match, Chapman का सत्ताईस तारीख को बर्थडे, कॉनवे का फोर्टी नाइन्थ टी ट्वेंटी या forty eight T twenty match हो सकता है। और युगांडा की बात करते हैं तो भाई साहब वहाँ तो कुछ है ही नहीं, माइलस्टोन बचा ही नहीं, नहीं है। तो देखो इसको समझना कैसा है, डेवन कॉनवे 46 मैचेस खेल चुका है इस टूर्नामेंट को स्टार्ट होने से पहले। ये उनचालीस के औसत लेके बैठे हैं, साढ़े तेरह सौ रन से एक सौ उनतीस का स्ट्राइक रेट है। तो इसी तरह आप सारे प्लेयर के स्टैट्स पढ़ सकते हो कि टी ट्वेंटी आई के अंदर इनका बॉलिंग स्टैट्स कैसा है, ये भी देखो आप बॉलिंग के नंबर्स। स्ट्राइक रेट पे ध्यान दिया करो कि कौन कितनी बॉल में विकेट निकालता है। जैसे एग्जांपल के लिए आप देखो लॉकी फर्गूसन, गोल्डन बॉय हमारा है, मैं मार्क वुड का छोटा भाई आप कह सकते हो उसको। अड़तीस इनिंग्स के अंदर चौवन विकेट्स है, पंद्रह का स्ट्राइक रेट है, पंद्रह बॉल में एक विकेट निकालता है। मार्क वुड का भी हमने स्ट्राइक रेट देखा था कितना बढ़िया था, वहाँ पे आदिल राशिद का कितना बढ़िया था। डेवन कॉनवे इस वेन्यू के ऊपर पाँच रन और तीन कैच बनाए थे इसने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा था with the gloves not with the bat. Finn Allen ने छब्बीस की पारी के लिए अपने आप को शेप अप कर रहे थे, बहुत अच्छी पारी खेल के जा सकते थे, फिर अपना विकेट फेंक देते हैं। बहुत अच्छे टच में थे, इनका कैच ड्रॉप भी हुआ था रदरफोर्ड से, फिर ये वहाँ पे आउट हो गए डीप स्क्वायर लेग की तरफ। रचिन ने दस बनाए थे, वन डाउन खेलने आया था ये। केन विलियमसन एक रन बनाया था इसने, पता नहीं भाई को क्या हो गया, रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब चल रहा है इसका, एक नौ एक छब्बीस छब्बीस नाबाद। डरेल मिचेल बारह रन बनाए थे चेस करते हुए, रिसेंट फॉर्म बारह पाँच चार बाईस तिरसठ इस तरह से रहा है। ग्लेन फिलिप्स नौ मैचेस के अंदर दो सौ इक्यावन रन है, बड़े डेंजरस क्रिकेटर। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती न्यूजीलैंड की तो एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, वरना I don't think कोई खास वैल्यू है। फिफ्टी एट सत्रह दो, लास्ट टाइम भी बात करी थी कितना पसंद है उसको वेन्यू, हर बार फोर्टी में स्कोर किया है, चार बार पांच में से बैटिंग सेकंड करते हुए इस वेन्यू पे। जिमी नीशम दस रन है, एक विकेट है, बॉलिंग करते हुए आपको दिख सकते हैं तीन से चार ओवर, तो ये भी वैल्यूबल एसेट। मिचेल सैंटनर इस गेम में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि आपको पता है सामने क्या है। याद करिए आप, I think Uganda के अगेंस्ट ही नवी, क्या नाम था उसका, अकील हुसैन फाइफर निकाला, फारूकी ने फाइफर निकाला था। तो ये जो लेफ्ट आर्म बॉलर था ना, चाहे स्पिनर हो चाहे पेसर हो, उनके सामने युगांडा दम तोड़ देती है। और ये सैटनर है ना भाई सब कमाल का गेंदबाज है और बहुत अच्छा टप्पा पकड़ता है। टिम साउदी इंपॉर्टेंट रहेगा, दो विकेट है इस वेन्यू पे, ट्रेंट बोल्ट का तीन विकेट है, कैप्टनसी ऑप्शन, फर्गूसन का दो विकेट, इसकी पेस बीट कर सकती है, युगांडा के क्रिकेटर्स को परेशान कर सकती है। तो ये चीज़ें आपको कुछ ध्यान रखनी है। ट्रेंट बोल्ट पिछले गेम में पहला, तीसरा, तेरहवा, अठारहवा था। टिम साउदी का दूसरा, छठवां, पंद्रहवा, फर्गूसन का पांचवा, आठवां, बारहवां, सत्रहवां ओवर था। नीशम का सातवां, दसवां, चौदहवां, सोलहवां, ग्लेन फिलिप्स का नौवां, मिचेल सैंटनर का ग्यारहवां, बीसवां था और डेरिल मिचेल का उन्नीसवां ओवर था लास्ट गेम के अंदर। पिछले दो मैचेस से उन्नीसवां डाल रहा और बहुत महंगा साबित हो रहा है। जो पिछला मैच था ना, ये टीम हारी, आ, क्या नाम है इसका, न्यूजीलैंड, वो हारी थी इनके डेथ ओवर्स की वजह से, बहुत बुरा पिटे थे। I think दो ओवर के अंदर कुछ तीस पैंतीस रन दे दिए थे इन्होंने।
उन्नीसवें और बीसवें के अंदर न्यूजीलैंड वालों ने, और वहाँ पे बहुत अच्छा शेप अप किया था हमारे रदरफोर्ड ने, एक्सप्लॉइट किया था आप कह सकते हो, धमाका किया था वहाँ। युगांडा के T twenty I stats example के लिए मैं समझा देता हूँ। रौनक पटेल ने चालीस मैचेस खेले, अट्ठाईस के औसत, आठ सौ रन, एक सौ छः का स्ट्राइक रेट है T twenty I for Uganda के लिए। ये बॉलिंग स्टैट्स है इसके अंदर। रोजर मुकासा कुछ खास किया नहीं है, इससे पहले ठीक ठाक फॉर्म में था, तीन बैक टू बैक डक्स था भाई के, ये चौदह अंडा लेके आ सकते हैं इस गेम के अंदर अगेंस्ट एंड बोल्ट है। साइमन सेसा जी हेड टू नहीं खेला, वेन्यू नहीं खेला, फॉर्म चार एक चार छियासठ सात आठ नब्बे। इस वर्ल्ड कप साइकिल में बहुत अच्छा खेला था अगेंस्ट the associate nation, जो नॉन टेस्ट प्लेइंग नेशंस होते हैं उनके अगेंस्ट अच्छा खेला था लड़के ने। फुल मेंबर्स के अगेंस्ट तो खेला नहीं है साइमन सिसाजी ने ज़्यादा क्रिकेट, अभी तो इसी वर्ल्ड कप में खेलने का मौका मिला है। रॉबिन रॉबिन्सन उबाया लंबा कद काटी है इसका, कुछ खास किया नहीं। Alpesh Ramjani head to venue कुछ नहीं, पाँच एक रन, पाँच एक विकेट, आठ रन, दो विकेट, जीरो रन, एक आध विकेट निकाल लेते हैं, टिपिकल टेस्ट वाली लाइन डालते हैं और इस विकेट के ऊपर रोल निभा के जा सकते हैं। और ध्यान देना जो ब्रायन लारा का ये स्टेडियम है ना तरुबा, यहाँ पे ड्यू फैक्टर आ रहा है सेकंड इनिंग्स में, बहुत ज़्यादा पसीना आता है। अगर आप देखते हो जब टॉस पे आते हैं कैप्टन, तभी आप देख लिया करो यार चेहरे पे कितना पसीना आ रहा है। पसीना आने का मतलब हवा नहीं चल रही स्टेडियम के अंदर, ड्यू बन सकती है सेकंड इनिंग्स में। सिंपल चीज़ें होती हैं, आप क्रिकेटिंग सेंस के थ्रू ये चीज़ें ऑब्जर्व कर सकते हो। कैनेथ वैसवा कुछ खास किया नहीं, एज ए बैटर खेल रहा है तो क्या ही मतलब। रियाजत अली शाह, ये भी पता नहीं अपना रणजी ट्रॉफी का या क्लब लेवल के मैचेस का ऑडिशन देने आया हुआ है यहाँ पे। दिनेश नाकरानी, ये भी पता नहीं क्या कर रहे हैं, जीरो रन एक विकेट, जीरो रन छः रन, जीरो रन। ब्रायन मासाबा बहुत अच्छा बॉलर है, अच्छे विकेट्स निकाले इसने, दो विकेट एक विकेट दो विकेट हर गेम में अच्छा अपने आप को बैक किया। इवन जो वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट मैच था उसमें विकेट्स निकाले थे इसने दो, तो अच्छा प्लेयर है। जुमा मियाजी के पास अच्छी पेस है, रश कर लेता है ये, बट वो पेस सिर्फ एसोसिएट नेशन वाले प्लेयर्स को रश करता है, ये ऐसे प्लेयर्स को नहीं कर पाएगा जो फुल मेंबर के हैं न्यूजीलैंड के क्रिकेटर्स। कॉशमस क्वेटा विकेट टेकर एक दो दो डेथ में डालता आके ये। फ्रैंक एंड जुम्बुंगा लेफ्टी है, बहुत सारे न्यूजीलैंड के अंदर उनके सामने बॉलिंग करने आ सकता है। अब बात करते हैं मेन चीज़। पिछले गेम में रामजनी का पहला पांचवा बारहवां ओवर था, क्वेटा का दूसरा चौथा अठारहवां बीसवां। पिछले दो गेम से ही अठारहवां बीसवां डालता आ रहा है, अठारहवां बीसवां अठारहवां बीसवां। तो क्वेटा डेथ और स्पेशलिस्ट इस टीम का। मियाँ जी का तीसरा छठवां उन्नीसवां एक और डेथ में डालते हैं ये भी आके। एनसुमुंगा सातवां नौवां ग्यारहवां और मसाबा का आठवां दसवां चौदहवां सोलहवां, एक ये भी डालते हैं डेथ में तो सोलहवां डाल देंगे तो सत्रहवां तो उन्नीसवां। नाकरानी का तेरहवां पंद्रहवां सत्रहवां था, इससे कराना पड़ा क्योंकि वहाँ पे मार पड़ गई थी मियाँ जी को, रामजनी को। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी ध्यान रखनी है।
मैचअप नहीं है तो मैं क्या बताऊँगा आपको। वैसे कुछ फैक्ट्स आप देख सकते हो, Finn Allen fourteen most run in power play, सब मैंने आपको पहले बता रखा है। लेफ्ट आर्म पेसर के सामने स्ट्रगल है टी ट्वेंटी I में। फिन एलन बैटिंग फर्स्ट करना बहुत पसंद करते हैं, कैप्टन कर सकते हो आप। डेवन कॉनवे मिड फेस में अच्छा खेलता है, अगर मिड फेस तक इसकी कहानी जाए तो सही, ये पावर प्ले में आउट हो जा रहा है। मार्क चैपमैन को इन्होंने पता नहीं किस बेसिस पे ड्रॉप कर दिया था लास्ट गेम में, मतलब क्या ही कर रही है न्यूजीलैंड की टीम, जो इनका मोस्ट रन्स मिड फेस में बना के आ रहा है ओवर सात से पंद्रह के बीच में पूरे वर्ल्ड क्रिकेट के अंदर टी ट्वेंटी I में उस बंदे को टीम ड्रॉप कर देती है। सोचो आप, पाँच सौ रन बनाए थे इसने इस वर्ल्ड कप साइकिल में, साढ़े तीन सौ गेंदों से कम खेल के। Ferguson golden arm, Trent Boult अच्छा डाल रहा है वैसे स्टैट्स को थोड़ा मेरे को शौक दे रहा भी है टी ट्वेंटी के अंदर है, इसका ये आंकड़े थे कि पहले पावर प्ले में विकेट नहीं निकाल पा रहा था इंटरनेशनली, मैं बात नहीं कर रहा आईपीएल की, आईपीएल में तो आप देखोगे पहले ओवर में इसका एक विकेट कंफर्म होता है। रियाजत अली शाह, रामजनी, बिलाल हुसैन। तो देखो Trent Boult, Tim Southee common captain, Finn Allen, Lockie Ferguson, Mitchell Santner, Conway को भी आप रोटेट कर सकते हैं। तो दस एक की टीम बना लो, कोई दिक्कत ही नहीं है इस गेम में। तो इसमें भी सिनेरियो वाइज टीम बनेगी। न्यूजीलैंड पहले बैटिंग कर रही है तो मैं टीम कैसी बनाऊंगा, तो यहाँ पे मैं बैट लिख देता हूँ और मैं अब टीम बनाना आपके लिए चालू करता हूँ। तो इसमें मेरे लिए कॉनवे है, फिन एलन है, ये तो दोनों इनिंग्स में ऐसे भी इंपॉर्टेंट है। केन विलियमसन, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है न्यूजीलैंड की तो डेरिल मिचेल को भी आप ले लीजिए क्योंकि टू डाउन बैटिंग करेगा। रचिन खेल रहा तो फिर लफड़े हैं, रचिन आप कहीं ना कहीं देखना बैटिंग ऑर्डर में कहीं भी एडजस्ट कर लिया जाएगा। जैसे वो घर में छोटे बच्चे होते हैं ना, जो घर के अंदर थोड़ा लंबा हॉल हो जहाँ पे सब गद्दा बिछा के सो रहे हो, तो छोटा बच्चा आता है उसको एडजस्ट करना पड़ जाता है बीच में, कहीं पे भी वो आके कहेगा मेरे को यहाँ सोना है। तो सेम रचिन के साथ ऐसा हो रहा है, इसको कहीं भी टीम एडजस्ट कर लेती है। मिचेल सैंटनर मस्ट पिक है और नीशम बॉलिंग से वैल्यूबल है। Trent Boult, Tim Southee, Ferguson, ये मेरे हो गए हैं नौ प्लेयर्स। अब दो प्लेयर्स की बात आती है, न्यूजीलैंड पहले बैटिंग कर रही है तो शायद मैं इस गेम में वो जो क्वेटा है ना, ये अच्छा बॉलर है, थोड़ी बहुत बैटिंग भी सेंस है इसको, तो इसको मैं ले लूँगा। और मेरे पास एक ऑप्शन रामजनी का है, या फिर यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स, रचिन में से किसी एक को आप ले लीजिए जो आपका दिल कह रहा है, क्योंकि रामजनी हो गए, ये नाकरानी हो गए, सब कितने पॉइंट दे जाएंगे यार, ज़्यादा से ज़्यादा दे जाएंगे चालीस तीस पॉइंट। ये अपने भाई साहब ऐसे क्रिकेटर हैं, ये ग्लेन फिलिप्स और रविंद्रा, जो साठ सत्तर ईजिली पॉइंट दे जाएंगे बैटिंग फर्स्ट करते हुए। तो जो दिल आपका वो करिए। फिलहाल मैं ले लेता हूँ ग्लेन फिलिप्स को, दिल पे पत्थर रख के बैटिंग ऑर्डर का लफड़ा है इसका, क्योंकि टीम प्रमोट करेगी शायद रचिन को। और इस गेम में मेरे कैप्टन हो जाएंगे mostly mostly Santner vice captain, Finn Allen को कर देते हैं कैप्टन, थोड़ा सा जिगरा रख के बैटिंग फर्स्ट के अंदर, ठीक है। थोड़ा सा रिस्क लो यार, मज़ा आएगा आपको भी। स्मॉल लीग मत खेलो, स्मॉल लीग खेल रहे हो तो फिर सेफ चले जाओ कैप्टन वाइस कैप्टनसी में। अब केस टू बना रहे हैं हम, न्यूजीलैंड पहले गेंदबाजी करने आती है तो उसमें तो कंफर्म है, स्ट्रेट फॉरवर्ड गेम होगा, किसको क्या करना है। तो देखो इसमें मैं क्या करूँगा, सीधी बात है, कॉनवे फिन एलन और यहाँ से केन विलियमसन और यहाँ आते हैं मिचेल सैंटनर, ये बॉलर्स ले लीजिए सबसे पहले तीन, और यहाँ आता हूँ मैं। अब मेरे पास देखो बहुत सारे ऑप्शन है, तीन प्लेयर्स मैं ले सकता हूँ फ्रॉम युगांडा या फिर दो। अगर आपको डेरिल मिचेल लग रहा है एक और डालने आ जाएगा, क्योंकि इस टीम में आ, ऐसा इस गेम में मुश्किल है, और दो बड़े मैचेस थे अफगानिस्तान और क्या नाम था उसका, वेस्ट इंडीज़, उनके सामने तो यार नहीं दे सकते थे, इतने बढ़िया वहाँ पे फिनिशर्स थे। पर इस गेम में डेरिल मिचेल के बॉलिंग के चांस कम है। अगर आपको लग रहा है जल्दी विकेट चला जाएगा पावर प्ले में तो आप डेरिल मिचेल को ले लीजिए, वरना मैं इस गेम में चले जाऊँगा मोस्टली रामजनी, ब्रायन मसाबा थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है और आपको शायद बॉलिंग से वैल्यू दे जाए एक आध दो ओवर, पर ये भरोसा नहीं है, क्या पता पावर प्ले में मैच खत्म कर जाए, जैसे हमने उसको देखा था तीन पॉइंट दो ओवर्स में मैच खत्म। वो ये कौन सा मैच था, ओमान वर्सेस इंग्लैंड का, तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो एक प्लेयर आप अपना दिल का ले लीजिए, मैं रचिन रविंद्र को ले लेता हूँ, मेरे को लग रहा है इसको प्रमोट कर दिया जाएगा केन विलियमसन के ऊपर। ऐसे भी डेड रबर मैच है, कैप्टन इस गेम में Trent Boult, vice captain Ferguson, आप सऊदी को भी कर सकते हैं। तो मैं कुछ इस तरह से टीम्स बना लूँगा केस टू के अंदर न्यूजीलैंड पहले गेंदबाजी करती है। तो कैसे लगी वीडियो आप बताना मेरे को कमेंट करके, and all the best for this game. बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सपोर्ट बना के रखा है, हर वीडियो हमने कवर करी है टूर्नामेंट के अंदर, एक भी मैच नहीं छोड़ा, ठीक है। इतना गया गुजरा आदमी मेरे पास कुछ है ही नहीं करने को, एक भी मैच नहीं छोड़ रहा है बंदा। कई यूट्यूबर्स ने तो कई मैचेस छोड़े अपने भाई बंधुओं ने, मेरे दोस्त है करीबी, ऐसा नहीं कह रहा वो गलत कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं, मैच गधा हूँ एक नंबर का। तो देखते रहिए Stats Guruji, love you and all the best for this game.